इसी में हम जी chapter discuss करें हैं वो correcting lens distortion इसमें हमारा topic है making dramatical perspective improvements better understanding के लिए हम कुछ example tricky examples को इसमें देखेंगे इस video में इसमें हम start करते हैं इस image में जिसके अंदर हमारे पास distortion का काफी issues हैं यह image काफी अजीव सा image है जिसके अंदर हमारे पास कुछ side distortions है इसके लिए हम lens correction में सबसे पहले जाते हैं और उसके बाद हमने जो हमारा पिछली वीडियो में हमारा जो first step था उसको हम skip करेंगे हम auto के button को click करेंगे तो वह automatically इसको थोड़ा बहुत correction इसके ओपर implement करेगा और इससे थोड़ा बहुत adjust करेगा बड़ लेकिन दोनों side पे कुछ spaces हमारे पास आगी है इसके लिए हमें दुबारा enable profile correction को click करना पड़ेगा जिसे जो इसको काफी हद तक more enhance कर देगी और इसकी distortion के issue को remove कर देगी इसको और चेक करने के लिए हमारे पास जो previous image था और new image comparison के लिए हम toggle button को click करेंगे फिर हम इसको और इसके जो corner और edges हैं वो काफी soft उचके से crop कर लेते हैं ताकि ये और image हमारा best form में आजए इसके लिए हम ये crop का tool यूज करेंगे और double click करेंगे ये अब हमारे पास image एक enhanced form में आ चुक है जिसका result काफी better है next एक example है जिसके अंदर एक हमारे पास photograph है जो हमारे पास slightly एक side के ओपर हमारा move किया हुआ है इसमें हम enable करते हैं तो ये slightly इसके ओपर correction करता है लेकिन ये हमारे image के लिए enough नहीं है अब इसमें हम अब जो up right control में जाते हैं जिसके अंदर हमारे पास 3 चीज़े है level करते हैं तो हमारे पास वो image को right side के ओपर move करता है protocol यूज़ करते हैं तो वो इसकी जो हमारे columns हैं उनको straight करेगा जब full यूज़ करेंगे तो वो हमारी पूरी image को एक straight image में convert करतेगा जो हमारे पास जो fall है वो full जो हमारे पास image को set कर रहे हैं लेकिन इसके अंदर हमारे पास ये कुछ spaces आ रही है टॉप पे और bottom में इसको adjust करने के लिए हम cropping tool यूज़ करेंगे इस area में और इस पर double click करेंगे ये crop होज़ेगा कभी कभी इस तरह होता है कि हम light room में start करते हैं लेकिन हमें finish जो है वो photoshop में करना पड़ता है और ये हमारा ये ही case है जिसके अंदर इसके ये जो border है इसको और इसकी जो bottom spacing है वो हमें photoshop में adjust करनी पड़ेगी या इसके लावा हम इसके lens correction के थुरू भी इसको हम set कर सकते हैं इस में इस वीडियो में हमने देखा किस सरह हम कुछ जो हमारे complicated images थे उनको हमने lens distortions के issues को हमने resolve किया झाल झाल सकते हैं झाल